नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही चैनल अवध का आलोक पर। दोस्तों, मेरा डेली का जो garden वर्क है वो शुरू हो चुका है और अभी सुबह के लगभग छः साढ़े छः ही बज रहे होंगे। आपको मेरे ठीक पीछे जो घर पे बल्ब जल रहा है उससे अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि अंधेरा बिल्कुल छटा ही है और सुबह सुबह मैं अपने काम में लग गया हूँ। ठंड बहुत ज़्यादा थी, आज बहुत ही ज़्यादा ठंड थी, बिल्कुल जैसे पैर जम सा जा रहा था। तो पानी वगैरह जल्दी से देकर पौधों को मैं नीचे आ गया और यहाँ पर मैं हीटर के सामने थोड़ा पैर सेक रहा था क्योंकि पैर में जैसे पैर सुन सा हो गया था। सुबह मैं गर्म पानी लेता हूँ तो सबसे पहले यहाँ पर मैं गर्म पानी ले रहा हूँ, उसके बाद ठीक बाद मैं चाय लेता हूँ और चाय मैं इसी छोटी सी ग्लास के अंदर लेता हूँ क्योंकि सुबह सुबह जो है वो ठंड के अंदर काम करने के बाद चाय की बहुत ज़रूरत पड़ती है। इसके बाद मैं निकल गया था अपने कर्म क्षेत्र में, मतलब जहाँ पर मेरा कर्तव्य क्षेत्र है वहाँ के लिए। और शाम के लगभग ये साढ़े चार से पाँच बजे की क्लिप है। मैंने मिट्टी और जो है खाद रखवा दिया था क्योंकि मेरे लिए समय नहीं बचता कि मैं ला सकूँ, तो मैंने पहले से ही रखवा दिया था और वहाँ से इस आने के बाद मैंने फ़ौरन जो है अपना काम शुरू कर दिया। ये पोटी मिक्स मैं तैयार कर रहा हूँ कुछ पौधों के लिए जिन्हें मैंने ऑनलाइन मंगवाया हुआ है। और यहाँ पर इस पोटी मिक्स के अंदर मैंने सैंड भी मिक्स किया है, मतलब मिट्टी, गोबर की खाद और सैंड, मतलब बालू, जो कंस्ट्रक्शन वाली बालू होती है वही। ये एक जब आप पॉट के अंदर कोई भी पौधा लगाने जा रहे हों तो ये एक जो है आइडियल सॉइल बनती है लगभग हर पौधों के लिए। गमलों के अंदर लगने वाले कुछ ही पौधे ऐसे होते हैं जिनको इस तरीके से मिट्टी बनाकर नहीं देनी होती, जैसे कोलियस, उसके अंदर रेत थोड़ी कम मिलानी होती है। बाकी के सभी पौधों के लिए आपको बराबर मात्रा में मिट्टी, रेत और कंपोस्ट लेना ज़रूरी होता है। ऐसे में जो सॉइल तैयार होती है वो वेल ड्रेन भी होती है, अच्छे न्यूट्रिएंट्स वाले भी होती है और साथ ही साथ जो है उसके अंदर अच्छा जो नमी है वो भी रुकती है। तो इस तरीके से अब ये मेरी मिट्टी जो है पौधों के लिए लगभग बनकर तैयार हो चुकी है। मैं इस तब तक मिलाता हूँ इनको जब तक अच्छे से तीनों चीज़ें मिक्स नहीं हो जाती और साथ ही साथ जो है ये जो मिट्टी के टुकड़े वगैरह होते हैं ये बारीक नहीं हो जाते, क्योंकि मिट्टी का भुरभुरा होना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है।
तो दोस्तों ऑनलाइन मैंने ये छः हिबिस्कस, सात हिबिस्कस के प्लांट मंगाए हैं। आ, हो सकेगा तो मैं आप लोगों को स्क्रीन पर जो है इनके कलर्स जो है वो शेयर कर दूंगा, क्योंकि अभी तो इनके अंदर फ्लावर्स तो आए नहीं हैं और कई दिनों के ट्रैवल के बाद जो है ये मुझे मिले हैं। ये तेरह तारीख को डिस्पैच हुए थे कोलकाता से और आज जो है अठारह तारीख है, अठारह तारीख को सुबह ये मुझे रिसीव हुए हैं। और प्लांट तो जो है बहुत ख़राब कंडीशन में नहीं है, फिर भी जो है इनकी बहुत अच्छी हालत भी नहीं कही जाएगी, क्योंकि पैक के पैकिंग के अंदर थे और जब इन पैकिंग के अंदर से मैंने इन, इनको निकाला तो थोड़ा फ्रेश नज़र आ भी रहे थे, लेकिन अब जैसे जैसे टाइम बीत रहा है तो मैं देख रहा हूँ इनकी पत्तियाँ जो है वो मुरझा रही हैं। बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब मैं नहीं करूँगा इनको, एज it जो है आ, मैं निकाल कर रिपोर्ट कर दूँगा। ये इस तरीके से ग्रो बैग लगाए गए हैं इनके अंदर, मैं एक हटा के आप लोगों को दिखाता हूँ। ये ग्रो बैग है और ग्रो बैग के ऊपर से जो है ये रबड़ लगा दिए गए हैं, जिससे ये इसके अंदर से निकले ना। बहुत अच्छी पैकिंग तो नहीं कही जा सकती, लेकिन करें क्या, कुछ कलर्स ऐसे हैं हिबिस्कस के जो ऑनलाइन मिलते नहीं हैं या फिर मिल भी मतलब नर्सरी में मिलते नहीं हैं, और नर्सरी में अगर मिल भी जाते हैं तो वो रेड कलर की मिट्टी के अंदर लग के आते हैं, जिनको हटाने के बाद भी प्लांट्स के मरने के चांसेस कहीं ना कहीं बने रहते हैं। तो मजबूरन जो है मुझे आ, कुछ कलर ऐसे थे जो मुझे नहीं मिल रहे थे, मैंने ऑनलाइन मंगा ली। ये कोकोपीट लगा हुआ है, आपको दिख रहा होगा, ये कोकोपीट है और कोकोपीट के साथ जो है मुझे लगता है रेड सॉयल ही लगी हुई है। तो थोड़ा-थोड़ा वाश करके मैं लगाऊंगा, क्योंकि ये मुझे लाल मिट्टी ही लग रही है, लाल मिट्टी के अंदर ही ये देखिए लगे हुए हैं। तो बहुत ज़्यादा तो नहीं है, थोड़ी-थोड़ी रूट्स इनकी बाहर कर दूंगा मैं, उसके बाद जो है इनको सीधा मैं रिपोर्ट करूंगा, जिससे ये बहुत ज़्यादा शौक में ना जाएं। सॉइल मिक्सचर तो आप लोगों ने देखा ही, मैंने तैयार कर लिया। थोड़ी मिस्ट्री थी आप लोगों के साथ कि मैं क्या रिपोर्ट करने वाला हूँ, इतना ज़्यादा सॉइल मिक्सचर बना रहा हूँ। तो ये यही चीज़ है, मतलब ये सारे के सारे जो हैं वो मुझे लगता है कि रेड कलर के सॉइल में ही ग्रो किए जाते हैं। ये आसानी से कटिंग शायद ग्रो हो जाती होगी, या क्या रीज़न है कि ये रेड सॉइल जो है इनके साथ लग कर आती है। तो अभी मैं पानी में इनको हल्का हल्का सा वाश कर लूँगा और उसके बाद जो है इनको मैं अपनी मिट्टी के अंदर लगा दूंगा। वैसे तो इनकी जड़ें देखिए ये निकली हुई हैं, वरना जो है क्या बताएं, मुझे तो उम्मीद नहीं थी कि ये रेड कलर की सॉइल के अंदर लगा होगा। अभी आप लोगों के साथ ही मैंने इस पैक को खोला है, मुझे भी लगा था कि ये जो है नॉर्मल सी सॉइल के अंदर लगकर मिलेगा। तो सात कलर हैं ये और सातों जो है अलग-अलग कलर के हैं। इनके <laughs> ग्रो बैग एक एक मिल गए मुझे, मुझे ग्रो बैग की ज़रूरत भी थी। फ़िलहाल जो है सात प्लांट, ये मुझे एक प्लांट सिक्सटी रुपीज़ का था, लेकिन इनके साथ जो डिलीवरी चार्ज वगैरह लगा उसको लेकर अगर देखा जाए तो लगभग एक एक प्लांट मुझे एट्टी टू या एट्टी थ्री रुपीज़ में पड़ा है। टोटल सेवन हंड्रेड मैंने पे किए हैं इन जो है सात प्लांट के लिए। नहीं सॉरी, टोटल मैंने सिक्स हंड्रेड पे किए हैं इन सात प्लांट के लिए। फाइव हंड्रेड सेवेंटी पहले मैंने पे किया था, उसके बाद उन्होंने जब ये बोला तो कि थर्टी रुपीज़ एक्स्ट्रा शिपिंग के पड़े हैं और मुझे चाहिए उसकी स्लिप भेजी, तो मैंने फिर से थर्टी रुपीज़ जो है उनको पे कर दिए। क्योंकि इन सब चीज़ों के मामले में अगर मैं थोड़ा हॉनेस्टी अपने आप को ऑनेस्ट दिखाने के चक्कर में कभी कभार मैं बेवकूफ़ भी बन जाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी ऑनेस्टी की, मैंने थर्टी रुपीज़ उनको बाद में फिर से पे कर दिए, तो टोटल जो है five seventy plus thirty six hundred मैंने उनको पे किए। और प्लांट की पैकिंग मुझे बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आई है, बहुत रफली इनको पैक किया गया था। आ, फिर भी जो है चलिए इनको रिपोर्ट करते हैं, रिपोर्ट करने के बाद आगे अपडेट आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे इनका।
मेरी पॉटी मिक्स पहले से ही बनकर तैयार थी और रेड मिट्टी के अंदर पौधा लगकर मिला था, तो मेरे लिए डिसअपॉइंटमेंट ज़्यादा थी और रिपोर्टिंग की भी थोड़ी जल्दी थी। इस वजह से मैंने पॉटी मिक्स तैयार ही किया था। तो इन पौधों को मैं डाल दूँगा वाटर के अंदर, मतलब इनके जो रूट बॉल है उसको, और लाल मिट्टी को आराम आराम से हटाकर रिपोर्ट कर लूँगा। थोड़ा सा एप्सम सॉल्ट मिला रहा हूँ, जिससे जब मैं इनकी रूट बॉल को ओपन करके लगाऊँ, पौधे शौक में जाएँ तो जल्दी रिकवर हो जाएँ। एप्सम सॉल्ट कहीं ना कहीं जो है रिकवर करने में काफ़ी हद तक मदद करता है। तो अभी मुझे रिपोर्टिंग में लगने वाला है काफ़ी ज़्यादा समय, क्योंकि इनकी मिट्टी को धीरे धीरे हटाकर ही लगाऊंगा और इस तरीके से मिट्टी हटाने में करीब जो है इनको मिट्टी को ढीला होने में और साफ़ करने में काफ़ी समय लग जाता है। तो मैं शायद पूरी क्लिप आप लोगों को ना दिखा पाऊँ और होने वाली है रात, तो रिपोर्टिंग करके आप लोगों से मिलता हूँ।
तो दोस्तों अभी रात के लगभग जो है वो सात साढ़े सात बज रहे होंगे। मैंने इन सारे प्लांट्स को देखिए यहाँ पर रिपोर्ट कर लिया और रेड सॉयल इनकी जड़ों को छोड़ नहीं रही थी, तो काफ़ी देर देर तक इनको भिगोना पड़ा पानी के अंदर। उसके बाद आराम आराम से निकाल कर इनकी रूट्स को मैंने डैमेज नहीं किया है। नई मिट्टी के अंदर चले गए हैं, जहाँ तक है जल्दी से जल्दी ये रिकवर हो जाएंगे शौक से और अच्छी ग्रोथ करेंगे। आगे भी आप लोगों के साथ इनकी क्या हालत होगी शेयर करूँगा। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलेंगे फिर आप लोगों से किसी नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय श्री राम।